हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में दशमलव का गुणा और दशमलव का भाग। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, एकदम आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। देखिए जब भी इस तरह से क्वेश्चन देना, आप दशमलव को तो भूल ही जाइए, दशमलव को भूल जाइए और सीधा सीधा मल्टीप्लाई कीजिए। मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, आठ पच्चे चालीस, आठ सत्ते छप्पन, संतावन साठ, छः, आठ छक्के अड़तालीस, चार पचास चौवन, पाँच और आठ पंचालीस और पाँच पैंतालीस, तो इतना आएगा आपका। अब आपको करना क्या है, दशमलव गिनना है यहाँ, यानी एक दो तीन चार और यहाँ पे पाँच, पाँच अंकों पे दशमलव दिख रहा है तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे आपको इधर से गिन करके दशमलव लगा देना है। और यहाँ पे एक जीरो, अगर में कोई अंक नहीं है दशमलव के बाद में तो आपको एक अंक लगा दे, जीरो बढ़ा देना है। तो ये हो गया जीरो दशमलव चार पाँच चार, ये आपका आंसर है दोस्तों। दशमलव के बाद राइट साइड में अगर मैं केवल जीरो जीरो है, उसके बाद कोई अंक नहीं है तो उस जीरो को हम लोग छोड़ सकते हैं। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे देखेंगे ना तो बारह का एक सौ पच्चीस में दशमलव भूल जाइए, बारह का एक दशमलव बारह का एक सौ पच्चीस में मल्टीप्लाई कीजिए, दशमलव भूल जाइए और सीधे सीधे मल्टीप्लाई कीजिए। बारह पच्चे साठ, छः, बारह दूनी चौबीस और छः तीस, तीन, बारह कने बारह और तीन पंद्रह। तो इस तरह से आपने इसको मल्टीप्लाई कर लिया। दशमलव गिनिए तो एक दशमलव दो, दो अंक पे दशमलव इसमें है, एक दो, दो अंक पे दशमलव इसमें है, तो दो अंक और दो अंक, चार अंक हो गया, एक दो तीन चार। यहाँ पे दशमलव लगाइए और इसके लेफ्ट हैंड साइड में दशमलव के जीरो बढ़ा लीजिए। अब आपको क्या करना है, इसको उतारिए, जीरो दशमलव एक पाँच भी इसको लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि दशमलव के बाद अगर मैं राइट हैंड साइड में जीरो जीरो है और उसके बाद कोई अंक नहीं है तो आप उस जीरो को छोड़ सकते हैं। ये आपका आंसर हो गया दोस्तों। दशमलव का यह गुणा कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में दिया गया है पाँच दशमलव छः गुणे जीरो दशमलव जीरो जीरो पंद्रह। आपको दशमलव को ध्यान ही में नहीं देना है, बस आपको देखना है कि कौन कौन से नंबर का मल्टीप्लाई है। तो छप्पन का पंद्रह से मल्टीप्लाई करना है, तो पंद्रह का छप्पन में मल्टीप्लाई कर लीजिए सीधे सीधे। पंद्रह छक्के नब्बे, जीरो नौ, अब पंद्रह पचे पचहत्तर, पचहत्तर और नौ पचहत्तर पाँच अस्सी चौरासी, तो चौरासी आ जाएगा। कितने डिजिट पे आपको, कितने अंकों पे दशमलव लगाना है आपको, तो गिन लीजिए अब, एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंकों पे दशमलव लगाना है। और आपको दिख रहा है यहाँ पे एक दो तीन ही अंक दिख रहा है, तो हम इधर जीरो ना बढ़ाएंगे बल्कि इधर इधर जीरो बढ़ाया जाता है, याद रखिएगा। तो एक दो, अब पाँच हो गया ना, गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे दशमलव बढ़ा देंगे। इसके इधर एक जीरो हम लिख सकते हैं, ठीक है ना, लिख लेंगे ताकि सुंदर लगे। तो अब जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ चार, याद रखिए ना कि अगर मैं दशमलव के राइट हैंड साइड में जीरो है और उसके बाद कोई अंक नहीं है तो उस जीरो को नहीं लिखा जाता है, छोड़ देंगे अगले स्टेप में, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से सिंपली आपको इस मल्टीप्लाई को करके दशमलव को लगा देना है। आइए एक और क्वेश्चन समझते देखते हैं, इसमें और अच्छी तरह से समझ में आएगा आपको। देखिए यहाँ पे दिया है बारह का पचासी में, आपको अंक देखना है, दशमलव से कोई मतलब नहीं, बस अंक देखिए। बारह का पचासी में मल्टीप्लाई करना है, बारह पच्चीस साठ, छः, अब बारह बट्ठे छियानवे और छः, छियानवे छः एक सौ दो, तो ये हो गया आपका एक सौ दो। इस तरह से लिख लेंगे। अब देखेंगे कितने डिजिट पे पॉइंट है, यानी कितने अंकों पे, तो यहाँ पे एक अंक दिख रहा है, एक दो तीन चार, कुल मिलाकर पांच अंक पे दशमलव दिया हुआ है। तो एक दो तीन चार, चार अंक तो दिख रहा है, तो एक पांचवा अंक आपको अपने मन से लिखना है जीरो और पॉइंट लगाना है। अब देखिए पांच अंक पे हो गया, एक दो तीन चार पांच। जब भी अंकों की कमी पड़ेगी आप लेफ्ट हैंड साइड में ही जीरो बढ़ा करके अंकों को पूरा कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आपने अंक पूरा कर लिया, पांच हो गया, एक दो तीन चार पांच। अब पॉइंट यहाँ पे लगाया, इसके इधर एक जीरो लगा दिया जाता है, ठीक है। लगाइए, नहीं भी लगाइएगा तो कोई बात नहीं है। तो जीरो दशमलव जीरो एक जीरो दो ये आपका दोस्तों आंसर है। हमने कहा पॉइंट के बाद अगर मैं कोई जीरो है उसके बाद अंक नहीं है तो उस जीरो को नहीं लिखा जाता है, छोड़ दिया जाता है। तो इस जीरो के बाद कोई अंक नहीं दिख रहा है तो इसको छोड़ देंगे, ठीक है। गुणा के बाद अब भाग देखेंगे दशमलव वाला कैसे करते हैं, तो आइए देखते हैं। हम देखेंगे यहाँ पे ना छः से बहत्तर को भाग देना है, तो हम पॉइंट को ध्यान ही नहीं देंगे, सीधे सीधे छः से बहत्तर को भाग दे देंगे। तो छः से जब बहत्तर को भाग देंगे ना, तो छः से इसको भाग देंगे तो छः एक अन्य छः, हासिल एक बचा बारह हो गया, छः दूनी बारह, ठीक है, ऐसे कर लिया। अब हम देखेंगे यहाँ पे एक अंक पे दशमलव है और यहाँ पे कितना है, तो एक दो तीन चार अंक पे दशमलव है। तो इसे चार वाले में से ना एक को निकाल दीजिए, तीन बचेगा, तो तीन अंक पे दशमलव आपको लगाना है दोस्तों। तो एक दो और यहाँ पे तीन और यहाँ पे बढ़ा देंगे हम पॉइंट और इधर एक लिख देंगे जीरो। तो इस तरह से दशमलव वाला भाग में आपको ध्यान रखिए कि दशमलव के अंकों को जितना पे इस, इसमें अंक है एक दो तीन चार और यहाँ पे एक है पाँच, जोड़ा नहीं जाता है, ठीक है ना। एक दो तीन चार और इसमें एक पाँच, जोड़ते नहीं है, इसमें घटाते हैं। इधर वाले में से इसको माइनस कर देते हैं। तो इधर कितना है, एक दो तीन चार, चार अंक पे दशमलव है, यहाँ पे एक अंक पे दशमलव है, तो चार में से एक घटा देंगे, आएगा आपका तीन, तो तीन अंक पे दशमलव लगा देंगे, ये आपका हो गया आंसर। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे ना तो पंद्रह से इस नब्बे को डिवाइड कर देंगे, तो पंद्रह से नब्बे को डिवाइड करेंगे कितनी बार में डिवाइड होगा, तो पंद्रह छक्के नब्बे, छः बार में डिवाइड हो जाएगा, भाग चला जाएगा। अब इसमें देखिए कितना अंक पे दशमलव यहाँ पे है, एक दो तीन चार, चार अंक पे है और इधर कितना पे है एक दो, तो चार में से दो घटा दीजिए तो बचेगा दो, तो दो अंक पे दशमलव लगाना है, क्योंकि एक ही अंक है तो एक जीरो बढ़ा करके आपको यहाँ पे दशमलव लगाना है। अब देखिए दो अंक हो गया, एक दो और एक यहाँ पे दशमलव ऐसे बढ़ा दीजिए। तो सिंपली आपको डिवाइड वाला क्वेश्चन करते समय ध्यान देना है कि आपको जोड़ना नहीं है, बल्कि इधर वाले सारे डिजिट को गिन लेना है, कितने डिजिट पे पॉइंट है, उसके बाद इधर गिन लेना है, इधर वाले डिजिट जितने पॉइंट पे है, इधर वाले जितना पॉइंट पे आपस में माइनस करके यहाँ पे पॉइंट लगा देना है। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ना, तो इसमें भी भाग देना है, लेकिन इसमें भाग देने समय थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। हम कहें ना पॉइंट के बाद ना अंक है, अंक के बाद आप कितना भी जीरो बढ़ा सकते हैं। तो पाँच से बारह में भाग दे दीजिए, यानी कि इसमें अगर मैं भाग देना है तो आपको ऐसे पहले लिखना पड़ेगा, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक दो एक जीरो यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है। अब भाग दीजिए, आप क्या करें जीरो पॉइंट फाइव से, क्योंकि हम जानते हैं पाँच से वही नंबर भाग जाता है जिसके लास्ट में जीरो हो या पाँच हो, तो हम जीरो लिख सकते हैं अपने मन से, दशमलव के बाद जीरो लिख सकते हैं, ठीक है ना। अब पाँच से भाग देंगे एक सौ बीस में, तो पाँच से भाग देंगे तो कितना आएगा हमारा, पाँच दूनी दस, ग्यारह बारह, आप पाँच चौकों बीस, चौबीस आ गया। अब आपको क्या करना है ना, दशमलव देखना है कितने अंकों पे है, तो आपका लेफ्ट हैंड साइड में एक दो तीन चार पाँच अंकों पे है और इधर एक अंक पे, तो पाँच में से एक घटा दीजिए आ जाएगा चार, चार अंक पे दशमलव लगाइए, एक दो तीन चार, दशमलव लगाइए, एक जीरो बढ़ा दीजिए, बस ये आपका आंसर हो गया। थोड़ा सुंदर लिख लीजिए, जीरो दशमलव जीरो जीरो दो चार, तो ये आपका आंसर होगा दोस्तों। आइए एक क्वेश्चन और देखते हैं। इस तरह से दिया हुआ है बारह छाछठ, हम जानते हैं बारह के टेबल से छाछठ तो कटेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे ना, पॉइंट के बाद जीरो तो बढ़ा ही सकते हैं, तो जी बढ़ा लेंगे, जीरो जीरो छः छः एक जीरो बढ़ा लेंगे, ठीक है ना। अब हम इसको भाग देंगे किससे, तो जीरो दशमलव एक दो से भाग देंगे, ठीक है ना। अब देखिए इसको भाग दीजिए, बारह पच्चीस साठ, बस आप नंबर देखिए, ठीक है ना, बारह यहाँ पे है, छः सौ साठ यहाँ पे, तो बारह पच्चीस साठ और फिर बारह पच्चीस साठ, पचपन बार में ये पूरा पूरा कट जाएगा। अब ध्यान से समझिएगा, एक दो तीन चार पाँच, इसको भी शामिल करेंगे, जब पॉइंट काउंटिंग करेंगे ना, जीरो बढ़ाएं तो इसको भी शामिल करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डिजिट पे यहाँ पे आपको दिख रहा है दशमलव, और इधर एक दो, दो डिजिट पे, तो पाँच में से दो माइनस कर दीजिए तीन, तो एक दो तीन, तीन डिजिट पे पॉइंट हो गया और एक जीरो इधर लगा देंगे, तो बस ये आपका आंसर हो गया। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन में कहा गया है ना जीरो दशमलव जीरो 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 दो पाँच भग्गा एक दशमलव दो पाँच। आशा करता हूँ ये दशमलव वाला भाग आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। कहीं पे भी आपको समझ में ना आए कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। एक कमेंट कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। अगर मैं अच्छा लग रहा है तो एक लाइक भी कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों। देखिए जीरो बढ़ा लेंगे हम, एक जीरो हमने बढ़ा लिया, भाग का सिंबल यहाँ पे लगाएंगे, एक दशमलव दो पाँच लिख लेंगे। अब आपको देखना है क्या, तो आपको कुछ नहीं देखना है, आपको बस अंक देखना है। यहाँ 250 है, यहाँ 125 है। 125 जो होता है 250 का दोगुना होता है, 125 का दोगुना 250 होता है, तो 125 दुए 250, दो बार में कट गया, ठीक है। अब दशमलव देखिए कितने डिजिट पे इसमें है, एक दो तीन चार पाँच छः, और इसमें एक दो, यहीं से काउंट करना है ना, एक दो, और इसमें एक दो तीन चार पाँच छः, छः में से दो माइनस कर दीजिए, चार आएगा। तो यहाँ चार करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इधर तीन जीरो बढ़ाना पड़ेगा, तो एक दो तीन, तीन जीरो हमने बढ़ा लिया। अब हमको यहाँ पे पॉइंट लगाना है, यहाँ पे जीरो बढ़ा लेना है, बस ये आपका आंसर हो गया दोस्तों। इस तरह से सिंपली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को देखेंगे तो बारह छह के बहत्तर, सीधे सीधे हम देख रहे हैं कि टेबल में आ जा रहा है, तो जीरो रो बढ़ाने की कोई टेंशन नहीं। जीरो कब बढ़ाते हैं हम, जब देखते हैं कि इसके टेबल से ये पूरा पूरा नहीं कटेगा तब हम जीरो बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अगर मैं पूरा पूरा कट जा रहा है टेबल से तो हम जीरो नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है। तो बारह के टेबल से बहत्तर को काटिए छः बार में, बारह छह के बहत्तर, बस कट गया आपका। अब देखिए कितने डिजिट पे पॉइंट है, एक दो तीन चार पाँच, यानी एक दो तीन चार पाँच, और इसमें एक दो, पाँच में से दो माइनस कर दीजिए आएगा तीन, तो तीन का मतलब हो गया आप यहाँ पे एक दो, एक दो तीन, तीन हो गया ना, ये तीन डिजिट हो गया। अब यहाँ पे पॉइंट लगा दीजिए और यहाँ पे जीरो बढ़ा दीजिए, ठीक है ना। तो इस तरह से सिंपली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दशमलव का भाग और गुणा कभी भी रहे तो आप इसी तरह से क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, मात्र सेकेंडों में आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। आशा करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आए होंगे दोस्तों। अगर मैं वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों नए हैं तो आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम इसी तरह के वीडियो डेली लेते करके आते रहेंगे। जैसा भी आपको क्वेश्चन चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा एक बार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.